हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ Matar paneer pulao की रेसिपी शेयर करूंगी। आपने पुलाव को बहुत तरीक़ों से बनाया होगा, एक बार आप इस delicious पुलाव को बना के देखिए, I am sure आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो देखते हैं अपनी रेसिपी को। पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले हम चावल लेंगे। मैंने ये एक कटोरी के करीब चावल लिए हैं। ये बासमती चावल हैं, इनसे जो पुलाव है बहुत ही अच्छा बनेगा, एकदम खिले खिले से चावल रहेंगे। यहाँ पर मैं ये पानी डाल रही हूँ। इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे चावल को और उसके बाद में इसको सोक करके 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। चावल को धोकर बहुत ज़्यादा देर तक के लिए नहीं भिगोना है, बस 10 टू 15 मिनट के लिए ही भिगोएंगे, नहीं तो जो चावल हैं वो टूट जाएंगे। मैं यहाँ पे इसको अच्छे से वॉश करके भिगो के रख दे रही हूँ चावल को। तब तक देखते हैं अपनी नेक्स्ट प्रोसेस को। ये 150 ग्राम्स पनीर है, इसको इस तरीके से मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। आप चाहें तो पनीर की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने इसमें ये देसी घी डाला है। पैन को इस तरीके से घुमा लेंगे जिससे कि जो घी है पूरे पैन में हो जाएगा और जो पनीर कट करके रखा था इस तरीके से उसको फ्राई होने के लिए रख देंगे। पनीर को फ्राई करते टाइम गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। पैन को इस तरीके से हिला देंगे जिससे जो पनीर है वो अच्छे से फ्राई हो जाएगा। इस तरीके से पलटते हुए पनीर को सेंक लेंगे। पनीर को बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, नहीं तो ये टाइट हो जाएगा। ये देखिए पनीर फ्राई हो चुका है। बस इतना ही इसको फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। इसको अभी निकाल लेंगे। हमने जो घी में पनीर को फ्राई किया है इससे इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। आप चाहें तो इसको ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं, बट घी में फ्राई करने से बहुत अच्छी इसमें खुशबू आएगी और बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। ये देखिए पनीर को मैंने निकाल लिया है दूसरे बर्तन में। अभी इसी पैन में हम थोड़े से कैश्यू हैं, इनको भी फ्राई कर लेंगे। इनको घी में फ्राई करने से इनमें अच्छी सी खुशबू और बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। इसके बाद में जब हम इसको पुलाव में ऐड करेंगे तो जो पुलाव है उसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। आप लोग इस तरीके से एक बार ज़रूर पुलाव बना के देखिए, बहुत ही delicious बनता है, बहुत ईजिली बन जाएगा। इस पुलाव को बनाने के लिए हम चावल को बॉयल नहीं करेंगे, डायरेक्ट ऐसे ही पुलाव को बनाएंगे। यहाँ पे ये थोड़ी सी किशमिश है, इसको भी हम फ्राई कर लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, देखिए इस तरीके से, और इसको भी निकाल लेंगे। कभी भी आपका पुलाव खाने का मन करे आप इस इजी और delicious recipe को बना के खा सकते हैं, अपने घर में भी सर्व कर सकते हैं, सभी को बहुत पसंद आएगी। किशमिश फ्राई हो चुकी है। यहाँ पे मैंने ये थोड़े से सूखे मसाले लिए हैं, तेज़ पत्ता, दालचीनी, ये काली मिर्च है थोड़ी सी, थोड़ी सी ये लौंग लिए हैं, और ये हरी इलायची है, इनको भी मैंने लिया है। यहाँ पर मैंने ये वन टेबल स्पून देसी घी लिया है। आप चाहें तो कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी में बनाने से इसका जो टेस्ट है और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। थोड़ा सा ये जीरा, सूखे मसालों में तेज़पत्ता, लाल मिर्च, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, इलायची, थोड़ी सी ये कटी हुई हरी मिर्च। मसालों को थोड़ी देर तक सौटे करेंगे जिससे इनकी खुशबू और इनका फ्लेवर पुलाव में आ जाए। आप चाहें तो और भी मसाले इसमें यूज़ कर सकते हैं। जो हमने चावल भिगो के रखे थे वो डाल देंगे, देखिए। और चावल को मसालों के साथ में अच्छी तरीके से भूनना है। दो मिनट तक इसको भूनेंगे। देखिए चावल अच्छे से भुन चुके हैं। यहाँ पे मैं ये मटर ऐड कर रही हूँ। थोड़ी सी ये गाजर ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड कीजिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनको भी मसालों के साथ में अच्छे से भून लेंगे। देखिए इस तरीके से चलाते रहेंगे थोड़ी देर तक। चावल, मटर और गाजर अच्छे से भुन चुके हैं मसालों के साथ में। यहाँ पर थोड़ा सा ये गरम मसाला ऐड किया है, आप चाहें तो ऐड कीजिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। थोड़ा सा ये नमक है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे तरीके से। सभी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। अभी यहाँ पर पानी डालेंगे। मैंने एक कटोरी चावल लिए थे, उसी कटोरी से मैं डेढ़ कटोरी पानी डालूँगी। ये मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाल दिया है। इस तरीके से इसको चला देंगे। ये देखिए पानी की क्वांटिटी एकदम ठीक है। आपको भी पानी को इसी तरीके से मेज़र करना है। सबसे लास्ट में मैंने ये हाफ़ लेमन लिया है, इसको इसमें स्क्वीज़ कर देंगे, जिससे जो पुलाव है एकदम खिला खिला बनेगा, चावल बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुकी है। यहाँ पर मैं इसको कवर करके फाइव मिनट के लिए कुक करूँगी और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। पाँच मिनट के बाद में चावल को चेक करेंगे। ये देखिए जो चावल हैं वो आधे पक चुके हैं। इस तरीके से चला देंगे इनको। सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद में जो हमने पनीर फ्राई करके रखा था वो ऐड कर देंगे। ये कैश्यू इनको भी ऐड कर देंगे, किशमिश, और अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। इस टाइम पर इन सब चीज़ों को ऐड करने से ये पुलाव के साथ में अच्छे से पक जाएंगे और जो भी मसालों की खुशबू है वो अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेंगे। ये देखिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। यहाँ पर हम इसको कवर करके दोबारा लो फ्लेम पे फोर टू फाइव मिनट के लिए पकाएंगे। फाइव मिनट के बाद में चावल को दोबारा से चेक करेंगे।
ये देखिए चावल पक चुके हैं और आप देख सकते हैं चावल एकदम अलग-अलग हैं, बिल्कुल भी चिपके नहीं हैं। आप भी इसी तरीके से पुलाव बहुत इजीली घर में बना सकते हैं, बहुत ही delicious बनता है। यहाँ पर ये थोड़ी सी कटी धनिया ऐड करेंगे और इसको इसी तरीके से कवर करके छोड़ देंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है मैंने। फाइव मिनट के बाद में चेक करेंगे, जो इसमें भाप थी उसी से चावल बिल्कुल अच्छे से पक गए होंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब धनिया को। ये देखिए बहुत ही अच्छा पुलाव बना है और बहुत जल्दी बन जाता है। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। Delicious एंड गर्मा गर्म पुलाव बन के रेडी है। इसको आप रायते या फिर अचार किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ज़्यादा delicious होता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। आप देख सकते हैं कितना अच्छा पुलाव बना है। आप भी इसी तरीके से पुलाव को बना सकते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.